हलो नमस्ते सच्छिया कल दोस्तों और आज हम फिर से एक बहुत ही इंट्रस्टिंग कहानी सुनने वाले हैं और यह कहानी इस पैसली उनके लिए है जो एक्टिकल हैकर हैं हैकर से जो एक्टिकल हैकिंग सीख रहे हैं या फिर जो इस आईटी सेक्योटी फिल्ड में एंटर हो वीडियो और आपको जरूर से जरूर पसंद आएगी वीडियो लाश्ट तक देखिएगा बहुत सारी अच्छे अच्छे इंफरमेशन आपको इसमें मिल जाएंगी अगर आप एक हैकर हैं और हैकिंग होगर करते हैं वेबसाइट हैं एप्स होगर है करते हैं कंप्यूटर सब्सक्राइट गरते हैं तो आपके लिए वीडियो है ठीक है आजम इस वीडियो में बात करने वाले हैं हनी पॉट के बारे में और आपको हनीपॉर्ट से जूड़ी कुछ जानकारिया आपको बताना चाहता हूं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं ताकि आपकी जो अंद सब्सक्राइब करते हैं तो आपको लगता है कि आपने कोई वालिविटी फाइंड आट कर ली वैबसेट में इंटर हो गए वैबसेट है कर ली और बस काम अपना हो गया पोस्ट करने लगे या या यह मैंने यह शेल अपलोड कर दिया मैंने कर ली वैबसेट मेरे कभजे में हैं अब क्या एड्मिन को मैसेज कर दिया कि या इस नंबर पर कॉंटेक्ट करो यह करो वह करो चलो ठीक है मान लिया यह अच्छी बात है अगर आप कर रहे हैं तो ठीक है आपकी स्किल्स है वह ठीक है लेट सपोज आपको यह पता चले अगल लाके वो चीज़ करवाई गई है जी हां तो हनीपॉट को लेके कुछ ऐसा ही होता है हनीपॉट का मतलब है एक इंटर कनेक्शन अफ नेटवर्क एक ऐसा प्लैटफॉर्म एक ऐशा मशीन एक ऐसी चीज जो की क्रियेट की जाती है स्पेशली अटैकर्स को ट्रैप करने के लिए यानि हैकर्स को ट्रैप करने के लिए यानि अगर हैकर्स यह सोच रहे है या फिर आप एक हैकर है या फिर जो भी हैकर्स अगर यह सोचते हैं कि वो सिर्फ अटैक कर सकते हैं और उनका कुछ नहीं कोई बिगार सकता तो यह गलत फैमी होती है सारे हैकर्स को क्यूंकि उनसे भी दो कदम आगे कुछ लोग हो सकते हैं जो उनके लिए ट्राइप बनाते हैं ठीक है तो आपने यह देखा होगा कि कितना भी कोई चला क्यों नहों ठीक है अगर उसकी कुछ कमजोरी है तो वह उसमें फस ही जाता है है कि कमजोरी क्या हो सकती है डाइबल वैबसाइट्स वुनेरियबल एपस वानेरियबल वैप सरवर्स वनेरियबल कोई वी चीज़ ऐसी से मशीन अलेक्ट्री जो वर्लेबल हो यानि कि उसमें वर्लेविटी भरी पड़ी हो है को क्या लगँ वहाओ याओ इसमें तो यार हज है पंस वहांब यह स्कुला है उथेंटिकेशन है ऑनिकेशण वाइपास सी पास है क्या है तो इतने वैंटेबी जब मिल जाएंगे वह करो साथ वह एको मुंत एंदम लगेंगा इसे ओलं में लडू फूटने हैं vaccmingly सब्ग्री средs लगें के लगें यानि कि honeypot उन organizations के द्वारा create किया जाता है उन hackers के द्वारा create किया जाता है जो किसी दूसरे attackers को trap करना चाहते हैं उनके activity को read करना चाहते हैं उनके जो भी components हैं उनको read करना चाहते हैं उनका जो circumstances हैं उनको read करना चाहते हैं और वह ये समझना चाहते हैं कि जो सामने वाला hacker है वो actually किस चीज का use कर रहा है attack करने के लिए कैसे attack कर रहा है कहां से attack कर रहा है traceback, IP traceback जो होती है यानि कि IP address जहां से आप attack कर रहे हो उसको trace करने के लिए reverse trace जो होता है कि एक ऐसा वर्चुल सिस्टम एक ऐसा वर्चुल मशीन जो बिल्कुल एक्चुल लगती है बिल्कुल एक्चुल और वो सामने वाले अटैकर को दी जाती है सामने वाले अटैकर के सामने लाई जाती है ताकि अटैकर को यह लगे कि यह रियल एक वलनेरेबल प्लैटफॉर्म अबहुआ जाता है कि इसको सारी रिकॉर्ट जो भी अजिएधल करता है उस जो भी और रॉणट करता है जो तोहन्स करता वर जहां से अक्स्स और जहां से कर रहा वहता उस है लोकेशन का भी आइडिया लग भग लग चल जाता है ठीक है जब तक की इतना ज्यादा Smart नहों तब तक तो इस तरह से हनिपॉर्ट का यूज किया जाता है दो टैप के हनिपॉर्ट सोते हैं लो जिन में एक इमुलेटेड और इंडूरेट फौन को लैपटप चला लेते हो तो वैसी विश्ड रियल नहीं होते वर्चुली इंडिटेड होते हैं उनको यूज किया जाता है और डेकर के सामने लाए जाता है उसको वलाइबल प्लैटफॉर्म प्रवाइड के जाता है वो जो अपरिंग सिस्टम में पूरी वल्लेरेबल होती है उसमें बहुत सारी वल्लेबिलिटीज होती है और उसमें कुछ ऐसे टूल्स होते हैं जो नों कैप्चुरींग यानि जो भी मेतोर्डोलॉजी जो हैक स्यूह कर है जो स्को कैप्चर करने के लिए तैकि वह करए हथाऊ होे और बाली को इसको ठीक है हाइं प्रिखल जाते है और वह बिल्कुल आपका जैसे Windows 7 Windows 10 Windows Server operating systems होते हैं वैसे एक real operating system होता है real scenario provide किया जाता है जो attacker है उनको शक नहों और जो high interaction honeypots होते हैं उसमें बहुत सारा attackers easily फ़स जाते हैं उनको लगता है यह एक valuable platform है हम इसको hack कर सकते हैं और जैसे हो hack करते हैं और उसमें जो भी चीजे हैं अपनी जो भी वे है है यूज करते हैं सामने वाले बंदे को पता चल जाता है कि वो honeypot में trap हो चुका है ठीक है honeypot पहले सिर्फ government officials के दोरह यूज किया जाता था बट अब कुछ लोगों ने open source honeypot trap create कर दिया है और सबसे पहला open source honeypot जो create हुआ था वो एक virtual honeypot open source प्रजेक्ट है जिसको की honey ad यानि की honeyyd.org website है जिस पर की इसके creator ने यह चीज़ बनाई थी यह open source project है और यह low interaction honeypot है जो की वर्चुली आपको available है वर्चुली अपना खुद का honeypot honeyyd.org पर जाके create कर सकते हैं बना सकते हैं उसके बाद यह था लो इंट्रक्शन honeypot high interaction honeypot का example है honey net honey net एक प्रोजेक्ट है open source है नहीं यह में नहीं बता सकता बट हनी net एक high interaction honeypot का group है network interconnected networks है जिसका इस्तमाल करके आप high interaction honeypot को इस्तमाल कर सकते हैं बना सकते हैं और जो honeypot attack है वो attacker के यानि hacker के लांच कर सकते हैं तो इस बात का ध्यान रखना कि कभी भी अगर आप कोई website hack कर रहे हो वैब app hack कर रहे हो वैसा यह सब या फिर कोई आप बड़ी से बड़ी servers को hack कर रहे हो तो ज़रूरी नहीं है कि वह real servers real operating system real websites real apps हो ज़रूरी नहीं है यह भी ज़रूरी हो सकता है कि वह fake आपके लिए ट्रैप बनाई गई हो ठीक है हाला कि वह ट्रैप सिर्फ उनके लिए होगा जो इतने बड़े आप honeypot का इस्तमाल करके आप attackers को पकर सकते हैं अगर आप यह सोच रहे हैं तो यह बिल्कुल सही सोच रहे हैं क्यूंकि honeypot बहुत ही जादा एक अलग टाइट की चीज हो गई है एक अलग टेक्लोजी है जिसका इस्तमाल attackers को capture रहनी की पकरने में किया जाता है आप भी खुद का बना सकते हैं आप उस पर भी जाके विजिट आउट कर सकते हैं ठीक है तो इस तरह से गाईज honeypot को डिटेक्ट करने के लिए भी एक चूल आता है जिसका नाम आपने साथ शुना होगा नैसस टूल जो है N-E-S-S-U-S है नैसस टूल जो शायद काले लिक्स में आपको मिल जाएगा वैसे भी मिल जाएगा कि open source project है नैसस टूल से honeypot को डिटेक्ट किया जा सकता है और उसका इस्तमाल आप honeypot detection में भी कर सकते हैं ठीक है तो यह जो बाते थी honeypot की यह जो कहानी थी honeypot की तो इसमें जो honeypot है वो एक राज़ा एक राजा है यानि कि आपको पता है कि राज़ा राजा राजा राणी ऐसे ये दोणों अगे उससे कभी-कभी वस्ट में करते हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि attacker भी honeypot को अपने वस्ट में कर सकता है अगर उसे पता चल जाता है कि एक हनीपॉट है तो जब तक पता नहीं चलेगा वह कुछ नहीं कर सकता उसे लगेगा वह रियल एक कर रहा है रियल हैकिंग कर रहा है बटो एक्चुली में बिल्कुल वर्चुल हैकिंग वर्चुल एटाइक कर रहा होता है जो से गॉर्मेंट जी ओवी डॉट लास्ट में जी ओवी नहीं भी लगा रही हो और एक डमी वैपसेट बनाई हो उनको ट्रेस करने के लिए जो अटैकर होते हैं जो गॉर्मेंट ऑफिसेट की वैपसेट करते हैं तो हमें से इस बात का ध्यान रखिएगा ज्यादा मतलब ऐसे उड़ने की जगत नहीं होती है अगर आप हैकिंग कर रहे हैं तो क्योंकि आज आप हैक कर रहे हैं कल आपको भी कोई है कर सकता है बहुत ही दो मिनिट का काम होता है बस अगर सामने वाले ने पूरी प्लानिंग कर रखी है तो हैकिंग सिर्फ नॉलेज से नहीं होत थी लिए प्रि प्लाइनिंग बहुत ही सबुझ के लिए आपकर ये को पुछ करते हैं नहीं तो अंगले दिन आपको कोई हब करता रहेगा और आपको पता भी नहीं चलेगा ठीक है जब तक पता चलेगा बहुत देर हो चुकी रहेगी तो हनी पॉट के ऊपर ये छोटी सी एक मतलब वीडियो थी जो कि मैंने कहानी के रूपे आपको सुना दी आई होप कहानी लोगों को बहुत ज्यादा सुनने का मन कर है लोग अपने दादी दादा जी से कहानिया सुना करते थे आज भी सुना करते हैं तो यहीं मैं सोच के सोचा कि आपको एक यह राजा और रानी की कहानी सुना देता हूं और यह कहानी बस यहीं पर समाप्त होती है और आई होप इसमें ना राजा मरते है ना रानी मरते हैं और उस कहानी को और इंट्रेस्टिंग बनाने के लिए प्लीज आप इस कहानी को शेयर लाइक और इस चैनल को यानि की इस थेटर को सब्सक्राइब कर दिजिए बैल आइकन प्रेस करके जहां पे आप कहानिया सुनने आया करते हैं तो मिलता अगले वीडियो में बाबाई टे कर दो करो तो मिलता है कर दो सेक्ट करों।